नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर बी.के. चौधरी। Doctor Saheb Patna pmch में एसोसिएट प्रोफेसर रेस्पिरेटरी मेडिसिन है, साथ ही जाने माने फिजिशियन भी है। Doctor Saheb, स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
धन्यवाद।
आज हम सर से जानने की कोशिश करते हैं कि अस्थमा ये जो बीमारी है ये क्या है और कैसे फैलती है।
ब्रोंकियल अस्थमा एक बहुत बहुत महत्वपूर्ण बीमारी आज के युग में है, क्योंकि इसकी प्रतिशत लगभग चार से पाँच प्रतिशत लोग इसके अफेक्टेड हो चुके हैं। ये कई कारणों से होता है, लेकिन इसका मुख्य सिम्टम होता है कि सांस फूलना, खांसी और आवाज़ आती है, वीजिंग, वीजिंग होती है। तो ये ट्रायड जो है ये तीनों मिला के ब्रोंकियल अस्थमा। अस्थमा एक्चुअली में दो तरह का होता है, एक कार्डियक होता है, एक ब्रोंकियल है। आपके पूछने का जो उद्देश्य है उस पर हम लोग डील करें ब्रोंकियल अस्थमा पे। ब्रोंकियल अस्थमा चूँकि सांस से सम-, श्वसन से संबंधी बीमारी है, बहुत ही कॉमन है आज की डेट में। चाइल्डहुड अस्थमा भी होता है, एडल्ट का अस्थमा होता है, और इसकी मॉर्बिडिटी बहुत ज़्यादा, मतलब लोग तकलीफ़ में, कष्ट में हो रहते हैं अगर जो लोग इसका इलाज नहीं जानते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में होता क्या है कि आ, आ, एक बार डायग्नोसिस हो गया, आप पेशेंट को आपने समझा दिया कि इसको प्रिवेंट करना है, बचना है। Prevention, an ounce of prevention is better than a pound of cure. तो उसको प्रिवेंट करने के लिए इन्हेलर लेना है, कुछ दवाएं लेनी है। तो अगर पेशेंट को एक्सप्लेन कर दिया गया, समझा दिया गया, तो वो बहुत अच्छे तरीके से पेशेंट सुखी रह सकता है। और ये रिवर्सिबल है, ये ठीक हो जाता है, जड़ से नहीं ख़त्म होता, लेकिन प्रिवेंट किया जा सकता है, इसलिए महत्वपूर्ण है।
अगर बात करें जांच की तो इसका बीमारी के पता लगाने के लिए किस तरह की जांच की जाती है?
देखिए, जांच का जहाँ तक ताल्लुकात है तो ब्रोंकियल अस्थमा तो एक ऐसी बीमारी है जो हम लोग, अ, सिम्टम देख के, अ, उससे बातों, बातों से पता चल जाता है, लक्षण से पता चल जाता है। तो सबसे पहला क्लिनिकल फीचर्स, अगर उसका सिम्टम अगर मिल रहा है इस तरह का खांसी, कई बार अकेला खांसी की तरह प्रेजेंट करता है। कई बार ऐसा है कि पेशेंट को सिंपल इन्फेक्शन हुआ, वायरल अभी जो सीजनल चला हुआ, दो तीन वीक तक हाइपर सेंसिटिव ब्रोंकाई, मतलब कि वो उसके बाद से उसको रात में खांसी आने लगी, वो ठीक ही नहीं हो रहा है, कितनों कफ सिरप पी ले, तो he is a patient of early patient of bronchial asthma. वैसे लोगों को ब्रोंकियल अस्थमा होने की संभावना है, या कई बार नॉक्टर्नल रात में शुरुआत होती है। तो एक तो क्लिनिकल फीचर हो गया, दूसरा है हम लोग एग्जाम फिर टेस्ट करा के, एक्सरे करा के बाकी अन्य बीमारियों को दूर कर लेते हैं, हम लोग रूल आउट कर लेते हैं। तीसरा एक पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, स्पायरोमेट्री होता है, फूंक के हम लोग चेक कराते हैं, तो वो हमारे पटना मेडिकल कॉलेज में भी उपलब्ध है, कई जगह उपलब्ध है। उससे ये पता चल जाता है कि इनको, इनमें अगर रेस्ट्रिक्शन हो रहा है, सांस के लिए सिकुड़ रही है, फिर दवा डाल के देखते हैं, अगर सिकुड़ना फैल जाता है दवा देने से तो ये ब्रोंकियल अस्थमा है। और इसी का डिफरेंस होता है सीओपीडी से, वो एक, एक भी, वो भी एक बड़ों का दम्मा है जो रिवर्सिबल नहीं होता है, सिगरेट पीने वालों में होता है। ये अस्थमा जो ये एलर्जी की वजह से होता है। एलर्जी एक प्रमुख कारण है और कई कारण हैं उसमें।
अगर बात करें कि क्या इसमें जलन, सीने की दर्द, इस ये तरह की कुछ लक्षण दिखाई देते हैं?
आ, कई बार ऐसा होता है कि ब्रोंकियल अस्थमा में जलन और सीने में जलन और सीने में दर्द की संभावना अगर, अगर, अगर सिम्टम्स आ रहा है तो कई बार कन्फ्यूजन होता है कि कहीं हार्ट अटैक तो नहीं हो रहा है। तो एक हार्ट अटैक एक इंपॉर्टेंट डिफरेंशियल है, तो उसके लिए हम लोग फिर ईसीजी और एक ट्रॉप टी टेस्ट होता है करके देख लेते हैं, तो वो नहीं। लेकिन ब्रोंकियल अस्थमा का जहाँ तक सवाल है वो पेशेंट को देख के, उससे बात करके, आला से जांच करके, एक्सरे करा के, स्पायरोमेट्री करा के हम लोग कंफर्म कर लेते हैं कि इसको अस्थमा है और उसी के अनुसार फिर उसका इलाज शुरू करते हैं।
अगर इलाज की बात करें तो इलाज इसमें कैसे होता है?
अस्थमा का इलाज कई प्रकार का, एक तो हो गया प्रिवेंशन हो गया, ऐसा उपाय करें कि हो ही नहीं, उसको अटैक नहीं हो, तो उसके लिए इन्हेलर्स हम लोग देते हैं। कई बार दवा है कि वो खींच लिया, पाउडर कैप्सूल के रूप में खींच लिया, फेफड़ा में गया, पेशेंट को एक्सप्लेन करना पड़ता है, बहुत सारी दवा खानी पड़ती है, उसको समझाए कि भैया मत खाओ दवाई, तुम सीधा कैप्सूल के रूप में ले जाओ, तुम्हारे लंग्स में जाए और बाहर निकल जाए काम करके, ब्लड में नहीं जाए, क्योंकि बाकी दवाएं टैबलेट खाते हैं एक परसेंट काम करता है और नाइन्टी नाइन परसेंट पूरे शरीर में नाचता है, तो नुकसानदेह है, उसका साइड इफेक्ट्स है। तो प्रिवेंशन के लिए हम लोग इन्हेलर देते हैं। इन्हेलर दो प्रकार का होता है, एक ड्राई पाउडर होता है जिसमें पंप से हम लोग करते हैं, या मीटर डोज होता है, एक कैप्सूल होता है जिसको खींचते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में एक तो वो हो गया। अगर अब एक प्रिवें ये तो प्रिवेंशन हो गया। एक है कि अगर दम्मा का पेशेंट हमको सांस फूलना लेके प्रेजेंट कर गया है तो उसको ट्रीट करना है। बहुत सारा ग्रुप है, ब्रोंकोडायलेटर्स है, एंटी एलर्जिक है, ल्यूकोट्राइन इनहिबिटर्स है, बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, या थियोफिलिन ग्रुप की दवा है, या कई दवाएं हैं। और आजकल तो हम लोग वैक्सीन भी देते हैं, फ्लू का वैक्सीन देते हैं। कई बार फ्लू से दम्मा एग्रेवेट हो जाता है तो इन्फ्लुएंजा की वैक्सीन हम लोग रिकमेंड करते हैं कि हर साल लो। उसके बाद आगे कई स्टेज है। कई बार दम्मा आजकल बहुत रेजिस्टेंट रिफ्रैक्टरी टाइप का हो गया कि दवा खा रहा है, स्टीरॉयड ले रहा है, इंजेक्शन ले रहा है, इनहेलर ले रहा है, ऑक्सीजन पर है, बार बार नेबुलाइजेशन किया जा रहा है मशीन के द्वारा, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, तो उसका भी इलाज अब आ गया है। हम लोग साइंस इतना डेवलप कर गया है कि अब दो वर्ड, दो बहुत इंपॉर्टेंट इलाज जो ऐसे खराब जठर दम्मा के लिए आ गया है, जिसको एक कहते हैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, मतलब वो उसको हम लोग कहते हैं बायोलॉजिक्स। थोड़ा महंगा है परंतु वो बहुत अच्छा काम कर रहा है बायोलॉजिक्स। जैसे एक इंपॉर्टेंट दवा उसमें है ओमालिजुमैब, वो पटना में भी आ गया है, उसका इंजेक्शन चार वीक पे पड़ता है। उसके अलावा एक बहुत बढ़िया इलाज है जिसमें सांस की नली में ब्रोंकोस्कोप घुसा के, दम्मा में क्या है, सांस की नली सिकुड़ गई है, तो सिकुड़ गई है और अंदर में सारा मांसपेशी चौड़ा हो गया तो ऑक्सीजन जा नहीं पा रहा है। तो ऐसी परिस्थिति में वो घुसा के इलेक्ट्रिक उसको शॉक दे के या उसको जलाया जाता है और उसको हम लोग ब्रोंकियल थर्मोप्लास्टी बोलते हैं। ये भी पटना में अभी तो नहीं आया है, लेकिन इंडिया में आने होने लगा है। और दम्मा के पेशेंट में भी बहुत अच्छा फ्यूचर है, काफ़ी एडवांसमेंट हो गया है, कई तरह के इलाज आ गया है।
अगर एक अस्थमा का मरीज जो है तो वो बचाव कैसे करे, उसको क्या ध्यान रखना चाहिए?
बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसको जैसे वो बरसात के मौसम भींगे नहीं, धूल है बहुत तो धूल से बचे। आ, कई बार है कि प्रदूषण इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है जिससे कि बच नहीं सकता है, तो ये बून इन डिस्गाइज हो गया अभी कोरोना की वजह से। जो जो मास्क लगा रहे हैं लोग ना, तो मास्क लगा रहे हैं लोग, तो ऐसी परिस्थिति में मास्क लगा के भी हम लोग कई बार कहते हैं, जैसे बहुत लोग अगर बहुत प्रोन है प्रदूषण से, तो स्कूटर चला रहे हो, टू व्हीलर चला रहे हो तो मास्क लगा लो। आजकल कई एडवांस मास्क भी आ गया है जिसमें कि ऑक्सीजन फिल्टर भी लगा रहता है, तो वो लगा के चलो। प्रिवेंशन, प्रिवेंट करना है, बचना है। और दूसरा है कि तुरंत अगर सुरसुराहट शुरू हो गई, दम्मा का पेशेंट पहले ही लक्षण देने लगता है कि सौ सौ की आवाज़ शुरू हो गई, तो एंटी एलर्जिक दवा होती है, लेवोसिट्रिजीन है, फेक्सोफेनाडीन है, वो खाना शुरू कर देते हैं, या इन्हेलर लेना या पंप से कैप्सूल खींचना शुरू कर देते हैं। और कुछ खास चीज़ें होती हैं, जैसे इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे कुछ खाने में दही है, केला है, अमरूद है, ये चीज़ अवॉइड करते हैं। कुछ दवाएं हैं जैसे वो भी दम्मा कराती हैं। बीपी की एक दवा है, एक ग्रुप है जिसको कहते हैं कि हम लोग कार्डेस, एक रेमिप्रिल ग्रुप की दवा, उससे ड्राई ब्रोंकाइटिस होता है, सांस फूलता है, उससे खांसी होती है, तो वो दवा डॉक्टर जो है प्रॉपर हिस्ट्री लेगा कि तुम ये दवा तो नहीं खा रहे हो। तो ये सब प्रिवेंशन की बात है, प्रिवेंट किया जाता है। अगर अटैक हो ही गया तो फिर उसका इलाज है। अटैक नहीं होने देने के लिए बहुत सारे उपाय हैं। इन्फेक्शन से बचो, हमने बताया अभी फ्लू का vaccine, that is very important. Influenza का वैक्सीन हर साल लेना चाहिए।
धन्यवाद Doctor Saheb, आपने हमारे दर्शकों के साथ हमारे साथ इतनी जानकारी साझा की।
धन्यवाद।
तो आप डॉक्टर बी के चौधरी को सुन रहे थे, जिन्होंने इतनी सारी जानकारी अस्थमा के बारे में हमारे साथ साझा की है। फिलहाल के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। साथ ही Doctor Saheb से आपके और क्या सवाल हैं हमें कमेंट कर या मेल के माध्यम से भेज सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।